साहब मेरे साथ छात्र शक्ति का आशीर्वाद है। मैंने छात्र शक्ति के लिए संघर्ष किया, काम किया, मुझे पूर्णतः भरोसा है कि छात्र शक्ति कभी भी जो व्यक्ति काबिल नहीं होगा, जिस व्यक्ति ने संघर्ष नहीं किया है, वो चाहे किसी पार्टी से आता हो, किसी बड़े परिवार से आता हो, वो छात्र शक्ति के लिए मायने नहीं रखता।
हम्म। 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 हम्म।
और छात्र शक्ति ने मेरे को पूरा आशीर्वाद दे रखा है।
हम्म।
आप लोग इस चीज़ से जो मेरे समर्थन में छात्र शक्ति है, आप भी, आपके भी ये चीज़ ध्यान में होगी।
हम्म। हम्म।
और जो दर्शक मेरे को देखेंगे वो लोग भी एक बार मेरे को गूगल पे खोज लें, सर्वे कर लें, विश्वविद्यालय के अंदर पढ़ने वाले स्टूडेंट हैं उनसे पूछें।
हम्म।
जो काम किया किसी के संघर्ष को आप दबा नहीं सकते, चाहे कितनी भी बड़ी पार्टियां आ जाए, मुख्यमंत्री प्रधानमंत्री के बेटे भी चुनाव हार जाते हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
जो संघर्ष करेगा या छात्र पढ़ा लिखा स्टूडेंट आता है, वो हर तरीके से ध्यान रखते हुए वोट करते हैं कि कौन हमारे आने वाले छोटे भाई बहनों के लिए संघर्ष करके जाएगा, उनके लिए व्यवस्था में सुधार करके जाएगा, उनके लिए पार्टियां मायने नहीं रखती है।
हम्म। हम्म। हम्म।
जी।
नमस्कार, मैं गुलशन सोनी और आप देखना शुरू कर चुके हैं BHADRA LIVE news. राजस्थान यूनिवर्सिटी के छात्र संघ के चुनाव 26 तारीख को होने हैं और 26 तारीख को चुनाव होने के साथ साथ राजस्थान यूनिवर्सिटी के अंदर अब कई प्रत्याशी जो है वो मैदान में आ चुके हैं। हमारे साथ सबसे मजबूत प्रत्याशी और राजस्थान की युवाओं की बुलंद आवाज़ निर्मल चौधरी जी इस वक्त मौजूद है। हम विशेष हमारा कार्यक्रम राजस्थान यूनिवर्सिटी को लेकर रहेगा। आज निर्मल चौधरी जी हमारे साथ बातचीत के लिए आए हैं और आज हम इनसे यूनिवर्सिटी के जो विभिन्न मुद्दे हैं और विभिन्न जो इनकी मांगे हैं और किस मैनिफेस्टो पर ये चुनाव लड़ रहे हैं उस मामले में इनसे चर्चा करनी करने के लिए आए हैं। निर्मल जी, सबसे पहले आपका स्वागत है सर।
जी नमस्कार, मैं आपके चैनल के माध्यम से सभी दर्शकों से नमस्कार और राम राम करना चाहूँगा और उन लोगों से एक निवेदन ये भी करना चाहूँगा कि 26 तारीख को राजस्थान विश्वविद्यालय के और पूरे राजस्थान के छात्र संघ के चुनाव है, जिसके अंदर बढ़ चढ़ के हिस्सा लें और जो काबिल प्रत्याशी हो, जो काबिल व्यक्ति हो, आप लोगों को लगता हो कि इस व्यक्ति को अपना अध्यक्ष बनाएंगे और अपना अध्यक्ष चुनेंगे, तो शिक्षा में और राजस्थान की छात्र राजनीति के अंदर कोई नई क्रांति आएगी, नया बदलाव आएगा।
जी।
ऐसे व्यक्ति को वोट करें और जिस भी व्यक्ति को वोट करते हो तो उसके बारे में पहले पता ज़रूर करना, ऐसे वोट मत देख के आ जाना कि जाति क्षेत्र इन सब चीज़ों के आधार पे वोट मत करना। उसने कितना स्टूडेंट के लिए काम किया है, किन परिस्थितियों में स्टूडेंट के साथ खड़ा रहा है।
हम्म।
जी।
सर, यूनिवर्सिटी चुनाव देश राजस्थान को एक नेता देती है। जितने भी आज नेता है राजस्थान में वो लगभग यूनिवर्सिटियों से जीते हुए, यूनिवर्सिटियों से निकले हुए जो लोग हैं, क्या सर आप सोच कर चलें अपने दिमाग में, क्या यूनिवर्सिटी के लिए सर आपने सोचा है कि अगर आप जीत जाते हैं, छात्र आपको, छात्र छात्राएं और स्टूडेंट्स आपको चुन लेते हैं अध्यक्ष पद के लिए, क्या आपकी प्राथमिकता रहेगी उन बच्चों के लिए?
मैं सबसे पहले तो यहाँ के शिक्षा का स्तर राजस्थान विश्वविद्यालय का इतना डाउन चला गया है, उसको उच्च करने की कोशिश करूँगा।
हम्म।
शिक्षा डिजिटल होनी चाहिए, यहाँ के भवन, यहाँ के क्लासरूम डिजिटल होने चाहिए, यहाँ के जो प्रोफेसर हैं वो पढ़ाई लिखाई करवाए, स्टूडेंट्स को रिसर्च करवाए। और एक सबसे बड़ी समस्या ये है कि राजस्थान विश्वविद्यालय के अंदर यहाँ के हॉस्टल और यहाँ के भवन ज़्यादातर जर्जर स्थिति में है।
जी।
तो सरकार उनको नए नए रूप के अंदर उनको मेंटेनेंस उनका समय पे करे। आज से दस साल पहले जैसा क्लास रूम क्लासरूम था, जैसा भवन था, वैसा ही आज है। प्राइवेट यूनिवर्सिटियों के अंदर हर छः महीने साल से वहाँ के भवन, वहाँ के नक्शे बदल जाते हैं। तो सरकार राजस्थान की सबसे प्रतिष्ठित और बड़ा विश्वविद्यालय राजस्थान विश्वविद्यालय यहाँ के लिए काम क्यों नहीं कर रही है? यहाँ हॉस्टलों के अंदर कब प्लास्टर गिर जाते हैं, कई स्टूडेंट तो मौत के मुंह में जाते जाते बचे हैं। यहाँ स्थिति इतनी नाजुक रही है कि यहाँ के प्रशासन को जब इस बात के बारे में अवगत कराते हैं तो कहते हैं हमारे पास बजट नहीं है। या रजिस्ट्रार, वाइस चांसलर, इन लोगों के बंगलों के लिए रातों रात लाखों रुपए का बजट की घोषणा कर दी जाती है। और जब स्टूडेंट की हक की बात की जाए तो इन लोगों को हमेशा नकारने की स्थिति में ही रहते हैं। मैं मानता हूँ यहाँ राजस्थान यूनिवर्सिटी का कोई वाइस चांसलर वाइस चांसलर सरकार बना के भेजे तो कम से कम वो पहले उनके नियम कानून कायदों में तो ढंग से सही पूरा हो।
हम्म।
आज राजस्थान विश्वविद्यालय के जो वाइस चांसलर है वो महीने में पंद्रह दिन तो कोर्ट में गुजारते हैं, पंद्रह दिन राजस्थान यूनिवर्सिटी के अंदर काम करते हैं, जिसमें से आधा टाइम रेस्ट करने में और घूमने फिरने में गंवा देते हैं।
हम्म। हम्म।
ऐसी स्थितियों में राजस्थान विश्वविद्यालय का कैसे विकास होगा?
हम्म।
यहाँ आप देख रहे हो चारों ओर कैसे बंजर भूमि हो रखी है। राजस्थान विश्वविद्यालय के अंदर तीस हज़ार स्टूडेंट पढ़ते हैं।
हम्म।
यहाँ बहुत कम स्टूडेंट्स की हॉस्टल में रहने की यहाँ आवास की कैंपस के अंदर व्यवस्था है। इतनी खाली ज़मीन पड़ी है तो मेरा मानना ये है कि यहाँ भवनों का निर्माण होना चाहिए। मैं मान तीस हज़ार में से बीस हज़ार स्टूडेंट्स के यहाँ रहने की व्यवस्था की जानी चाहिए।
हम्म।
और यहाँ सरकार इतनी लापरवाह है कि लाइब्रेरी बने हुए कई महीने हो गए, अभी तक उसका चालू नहीं किया, उसका उद्घाटन नहीं किया।
हम्म। हम्म।
इसलिए नहीं किया कि मुख्यमंत्री जी को टाइम नहीं है।
हम्म।
आप ये सोचिए कितने स्टूडेंट्स का यहाँ नुकसान हो रहा है दिनों दिन।
हम्म।
डिजिटल लाइब्रेरी बनी राजस्थान की सबसे बड़ी और पहली लाइब्रेरी है डिजिटल लाइब्रेरी।
हम्म।
इन चीज़ों में बनने के बाद भी ये ढिलाई इतनी करते हैं कि वो जब जर्जर स्थिति में हो जाएगी लाइब्रेरी उसके बाद तो उसका उद्घाटन करेंगे।
हम्म।
तो इसे देखते हुए छात्रों का भविष्य किस ओर जा रहा है, शायद आम लोगों को, आम स्टूडेंट को इस बारे में सोचना चाहिए। आज राजस्थान विश्वविद्यालय के अंदर 200 विधानसभा के स्टूडेंट पढ़ते हैं, पढ़ने आते हैं।
हम्म।
मेरा मानना ये है कि प्रत्येक एमएलए को, प्रत्येक प्रधान को, प्रत्येक एमपी को राजस्थान विश्वविद्यालय को बजट देना चाहिए और यहाँ निगरानी रखनी चाहिए कि यहाँ स्टूडेंट के साथ क्या अच्छा हो रहा है, क्या बुरा हो रहा है, क्या भला कर रहा है सरकार, क्या भला कर पा रही है।
हम्म। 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 हम्म।
और विश्वविद्यालय को बजट भी देना चाहिए जिसके आधार पर यहाँ की मूलभूत जो चीज़ें हैं, जो ज़रूरतें हैं, वो तो अच्छे से मिले।
हम्म। हम्म। हम्म, हम्म, हम्म। सर, यूनिवर्सिटी की बात करें, वर्तमान में यूनिवर्सिटी में एक बड़ा आंदोलन चल रहा है जो कि एक बच्चे को इंद्र कुमार को लेकर है जालोर में उसको मार दिया गया। वहाँ काफ़ी छात्र आंदोलन कर रहे हैं, वो कह रहे हैं हमारे पास दूसरे नेता अब तक कोई समर्थन के लिए आया भी नहीं है। इंद्र कुमार को केवल छुआछात के सर चक्कर में एक अध्यापक द्वारा पीट पीट कर मार दिया गया। क्या सर उस मामले में आपकी राय है?
जी, ये तो जो कह रहा है वो गलत कह रहा है। आपके ये नोटिस में नहीं होगा कि सबसे पहले धरने के अंदर समर्थन मेरा ही रहा था और आधी रात तक साथ ही बैठा था।
जी। जी। जी।
तो इंद्र कुमार के साथ अन्याय हुआ, ये तय है।
हम्म।
और जिसने अन्याय किया है उसको कड़ी से कड़ी सज़ा मिलनी चाहिए।
हम्म।
और समाज के अंदर ऐसा दोबारा कोई कांड नहीं हो, ऐसा कोई और इंद्र कुमार के भाई के साथ अन्याय नहीं हो, हमारे किसी भाई के साथ अन्याय नहीं हो, उसके लिए सरकार को कड़े कदम उठाने चाहिए।
हम्म। हम्म। हम्म।
और राजस्थान राजस्थान विश्वविद्यालय का सारी जितनी पार्टियां हैं, सारे छात्र नेता हैं, सबने धरने को समर्थन दिया था।
हम्म। हम्म।
ऐसी कोई बात नहीं है कि समर्थन नहीं दिया था।
हम्म हम्म
और स्टूडेंट भी प्रत्येक जाति से स्टूडेंट आए थे, प्रत्येक समाज के स्टूडेंट इंद्र कुमार के हक में लड़ाई लड़ने के लिए आए थे।
हम्म।
तो ये तो कोई बात मैं मानता नहीं हूँ।
हम्म हम्म।
रही बात ये कि इस प्रकार के समाज के अंदर एक शिक्षक के द्वारा इस प्रकार का अन्याय किया जाना कहीं उचित नहीं है।
हम्म।
सरकार को जल्दी से जल्दी इस चीज़ को ध्यान में रखते हुए इंद्र कुमार के परिजनों को अच्छा मुआवजा देना चाहिए और अन्याय करने वाले शिक्षक को कड़ी से कड़ी सजा दी जानी चाहिए।
हम्म। सर राजस्थान यूनिवर्सिटी में चुनाव का अच्छा शानदार माहौल है, आपकी भी सर राजस्थान में चर्चाएं हैं। राजस्थान में सर विश्वविद्यालय के बारे में थोड़ी सी चर्चाएं हैं जो हम क्लियर करके क्लियर करने के लिए आपके बीच आए हैं। लगभग सर चर्चा ये है कि राजस्थान विश्वविद्यालय का जो चुनाव है वो सर कास्टिज्म में बंट कर रह जाता है। एक तरफ दो जातियों की समुदायों की एक तरीके से आपस में लास्ट में चुनाव में आकर एक भी हो जाते हैं। ऐसी अफवाहें हैं कि दो जातियाँ आपस में भिड़ती है चुनाव के अंदर, सब लोग आधी जातियाँ एक तरफ आधी जातियाँ एक तरफ। क्या सर यूनिवर्सिटी में इस तरीके का कोई माहौल है कि यूनिवर्सिटी का चुनाव कास्टिज्म में बढ़ जाता है?
जी देखो, मेरा तो मानना ये है कि आप धरातल पर रह के छात्र हित में कार्य करोगे, छात्र हित में संघर्ष करोगे तो ना कोई जाति ना कोई क्षेत्रवाद होगा।
हम्म। जी। जी। हम्म।
कोविड काल का समय था जब मैं अकेला छात्र नेता ऐसा था जो छात्रों के साथ कंधे से कंधा मिला के मजबूती से उनकी मदद कर रहा था, उनके लिए लड़ाई लड़ रहा था, जब कोई ना तो पार्टी थी ना कोई और था।
जी। जी। जी।
जब मैं स्टूडेंट के बीच में रहा तो आज मेरे सब जातियों के स्टूडेंट मेरे साथ है, सारे समाजों के, सारे क्षेत्र के स्टूडेंट मेरे साथ है, मेरे मजबूत कार्यकर्ता है जो सभी जातियों के रहने वाले हैं और सभी क्षेत्र के आते हैं।
हम्म। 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 हम्म।
तो इस चीज़ में मेरा कहीं मानना नहीं है, धरातल पे जो संघर्ष करेगा उसको इन चीज़ों का शिकार नहीं होना पड़ेगा।
हम्म हम्म। हम्म।
और जो व्यक्ति चुनाव से दस दिन, पंद्रह दिन, एक महीने पहले, दो महीने पहले आएगा तो वो उनका आधार ही चुनाव लड़ने का जाति और क्षेत्र होता है।
हम्म।
मैंने तो पिछले कई सालों से संघर्ष किया है, तो मैं इन चीज़ों को मानता नहीं हूँ। मेरे तो सभी जातियों के साथ ही साथ मजबूती से चुनाव लड़ रहे हैं।
हम्म हम्म। सर आप निर्दलीय प्रत्याशी हैं, आपके सामने N S U I, A B V P और कई छात्र संघ संगठन है। एन एस यू आई कांग्रेस से सर कहीं ना कहीं संबंध रखती है, बीपी बीजेपी से रखती है, कांग्रेस की वर्तमान में सरकार है। ऐसे में सर अभी तक टिकट वितरित नहीं हुए, किंतु अपने सामने जो आप और उम्मीदवार है, आपके प्रतिद्वंदी है, उनको आप कैसे देखते हैं? क्योंकि एनएसयूआई की सरकार है, हो सकता है कि सरकार का भी कहीं ना कहीं एनएसयूआई के जो प्रतिनिधि होगा, टिकट का दावेदार होगा, जिसको टिकट मिलेगी उसको फ़ायदा पहुंच पाए। ऐसे में सर कैसे देखते हैं आप अपने प्रतिद्वंदियों को?
सब मेरे साथ छात्र शक्ति का आशीर्वाद है।
हम्म।
मैंने छात्र शक्ति के लिए संघर्ष किया, काम किया, मुझे पूर्णतः भरोसा है कि छात्र शक्ति कभी भी जो व्यक्ति काबिल नहीं होगा, जिस व्यक्ति ने संघर्ष नहीं किया है, वो चाहे किसी पार्टी से आता हो, किसी बड़े परिवार से आता हो, वो छात्र शक्ति के लिए मायने नहीं रखता।
हम्म। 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 हम्म।
और छात्र शक्ति ने मेरे को पूरा आशीर्वाद दे रखा है।
हम्म।
आप लोग इस चीज़ से जो मेरे समर्थन में छात्र शक्ति है, आप भी, आपके भी ये चीज़ ध्यान में होगी।
हम्म। हम्म।
और जो दर्शक मेरे को देखेंगे वो लोग भी एक बार मेरे को गूगल पे खोज लें, सर्वे कर लें, विश्वविद्यालय के अंदर पढ़ने वाले स्टूडेंट हैं उनसे पूछें।
हम्म।
जो काम किया किसी के संघर्ष को आप दबा नहीं सकते, चाहे कितनी भी बड़ी पार्टियां आ जाए, मुख्यमंत्री प्रधानमंत्री के बेटे भी चुनाव हार जाते हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
जो संघर्ष करेगा या छात्र पढ़ा लिखा स्टूडेंट आता है, वो हर तरीके से ध्यान रखते हुए वोट करते हैं कि कौन हमारे आने वाले छोटे भाई बहनों के लिए संघर्ष करके जाएगा, उनके लिए व्यवस्था में सुधार करके जाएगा, उनके लिए पार्टियां मायने नहीं रखती है।
हम्म। हम्म।
जी
हम्म। सर, दो साल से चुनाव नहीं हुए थे कोरोना काल के कारण। आपने बातचीत में बताया कि दो साल से मैंने छात्रों के लिए काम किया, कोरोना दो साल रहा था और कंधे से कंधा मिलाकर मैं छात्रों के साथ खड़ा रहा था। आपको लगता है सर दो साल की उस सेवा का फायदा आज वो छात्र आपको देंगे?
जी बिल्कुल दे रहे हैं।
हम्म।
छात्र आज जो समर्थन मेरे को खुले में मेरे को दे रहे हैं, मेरे को मजबूती प्रदान कर रहे हैं, मेरे को गर्व होता है वाकई में मैंने संघर्ष किया, उसका रिजल्ट मेरे को आज मिल रहा है।
हम्म। हम्म।
फिर ये तय है छब्बीस तारीख को जब चुनाव होगा छात्र शक्ति आशीर्वाद दे के जाएगी।
हम्म, हम्म। सर, राजस्थान में और युवा आपको सुन रहे होंगे और सुनेंगे भी भविष्य में, हमारे चार लाख फॉलोअर्स जिन तक आपकी वीडियो पहुंच रही है, उन सर युवाओं को क्या संदेश देंगे, उन लोगों को क्या संदेश देंगे जिनकी नज़रें आज राजस्थान यूनिवर्सिटी के चुनाव पर टिकी हुई है, जो लोग भविष्य का एक नेता राजस्थान को मिलेगा, हालांकि चुनाव छब्बीस को है, छब्बीस को नया नए नए नेता सर यूनिवर्सिटी से मिलेंगे, क्या सर उन लोगों को आप कहना चाहेंगे?
मैं उनको एक ही चीज़ कहना चाहूँगा कि आप उसी व्यक्ति का समर्थन करें, उसी व्यक्ति के साथ मजबूती से खड़े रहें जो आपको काबिल लगता है, जिसने काम किया है, जो राजस्थान विश्वविद्यालय के अंदर कुछ बदलाव करने की क्षमता रखता है।
हम्म, हम्म।
और समस्त छात्र शक्ति से निवेदन मेरा ये भी है कि आप किसी के साथ अपनी रिश्तेदारी, अपनी जाति, अपने समाज, अपने क्षेत्र, इन चीज़ों को देख के आप नेता चुनोगे तो आने वाले समय के अंदर आपको वही नेता विधानसभा और संसद में मिलेंगे और वो लोग आपके साथ क्या न्याय और क्या अन्याय करेंगे ये आप लोगों को पता होना चाहिए।
जी। हम्म। हम्म।
जी
सर, वोटिंग की बात करें तो जो लोकल स्तर पर वोटिंग होती है वो एक तरीके से उसमें से वोटिंग करने वाले कई लोग सर कम पढ़े लिखे भी होते हैं, किंतु राजस्थान यूनिवर्सिटी में सारे पढ़े लिखे मेरिट वाले बच्चे आते हैं जिनके पचासी से ऊपर प्रतिशत नंबर है। तो सर क्या आपको लगता है कि यहाँ से चुनाव की शुरुआत होना देश को एक अच्छा भविष्य देना है?
जी बिल्कुल है।
हम्म।
और छात्र शक्ति आप सत्ताईस तारीख को रिज़ल्ट आए तब आपको भी इस चीज़ के बारे में आप भी वाकिफ हो जाओगे कि छात्र शक्ति ने वाकई में इस बार किसी काबिल व्यक्ति को चुना है।
जी। हम्म। हम्म।
खैर वो जो भी यदि मेरे मेरे को और मेरे जैसे छात्र नेता को आशीर्वाद देते हैं तो मैं आम परिवार से आता हूँ, उनकी भावनाओं से भी जुड़ा हुआ हूँ, उनकी समस्याओं से भी वाकिफ रहूँगा कि एक मिडिल क्लास से, गरीब तबके से, एक ग्रामीण परिवेश से आने वाले छात्र को क्या क्या समस्याएँ झेलनी पड़ती है, उन सबसे उनको छुटकारा दिलाऊँगा और एक स्टूडेंट के बीच में किसी प्रकार की समस्या का उनको सामना करना पड़ेगा, उससे पहले उस समस्या को मेरे से होके गुजरना पड़ेगा।
हम्म हम्म। हम्म हम्म। हम्म हम्म। हम्म। सर, राजस्थान यूनिवर्सिटी की बात करें तो आपने बताया गरीब तबके के लोग हैं, छात्र नेता जो खड़े हुए हैं, जो चुनाव में जब सामान्य चुनाव में खड़े होते हैं तो मुद्दा रहता है गरीबी को दूर करने का, गरीबी को दूर करने के अलावा अपने आप को सामान्य इंसान बताना। कि तो यूनिवर्सिटी की बात करें तो छात्र नेता इतनी बड़ी बड़ी गाड़ियाँ, गाड़ियों के अलावा इतना लंबा लंबा काफिला, लग्जरी गाड़ियाँ, तो सर एक तरीके से ज़्यादा खर्चा नहीं है चुनाव के अंदर?
जी देखो, ये तो आप संघर्ष करोगे तो आपके खूब साथी आपको मजबूती प्रदान करने वाले सपोर्टर्स होते हैं।
हम्म। सपोर्टर्स सपोर्टर्स। हम्म हम्म।
आज गांव से मैं भी, आप मेरे गांव में भी चाहे जाके सर्वे करना, मेरे पिताजी और एक आम परिवार, किसान परिवार से मैं आता हूँ।
हम्म।
मेरे पिताजी टीचर हैं, वो भी इस देश के भविष्य में सुधार करने के लिए शिक्षा स्टूडेंट्स को दे रहे हैं और जो भी गरीब परिवारों से स्टूडेंट आते हैं उनके पढ़ने लिखने में भी, उनके संसाधनों में भी काफ़ी मदद करते हैं कई टाइम से।
हम्म हम्म। हम्म। जी जी। जी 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 जी।
और मेरा यही सपना है कि मैं जो गरीब परिवार से जो स्टूडेंट आएगा और उसको शिक्षा से संबंधित किसी भी संसाधनों की कमी महसूस होगी तो उनका भाई हमेशा मजबूती से पूरी करेगा।
हम्म। हम्म। जी।
पूरी टीम के साथ पूरी जी जान से उनकी मदद के लिए हमेशा तैयार रहूँगा।
जी जी जी।
जी।
निर्मल चौधरी जी हमारे साथ मौजूद थे। चुनाव का एक तरीके से बिजी टाइम है और इस टाइम में हमें इन्होंने टाइम दिया, इसके लिए आपका सर बहुत बहुत धन्यवाद देना चाहेंगे। आप वीडियो को शेयर कीजिएगा। अब राजस्थान यूनिवर्सिटी का जो चुनावी शंखनाद है वो हो चुका है। अब 26 तारीख को चुनाव है, अलग अलग प्रत्याशी मैदान में है। हालांकि पार्टियों ने अब तक टिकट का वितरण नहीं किया। हालांकि जैसे टिकट का वितरण हो जाता है उसके बाद चुनाव का माहौल भी आपको देखने को मिलेगा। निर्मल चौधरी नाम की एक आवाज़ आज पूरे राजस्थान में गूंज रही है। हमारे पास भी काफ़ी लोगों के फ़ोन आए थे कि आप निर्मल चौधरी से बात कीजिए, और आज निर्मल चौधरी जी ने हमें टाइम दिया और आपने पूरी बात निर्मल चौधरी की सुनी। निर्मल चौधरी क्या मांग और क्या निर्मल चौधरी से जो बच्चे हैं वो उम्मीदें रखते हैं, वो भी हमने आपको लाइव के माध्यम से दिखाया था। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा। इसी के साथ मैं जयपुर से गुलशन सोनी, धन्यवाद।